हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे मैराथन पार्ट टू। ठीक है, पार्ट टू नहीं मतलब मैराथन सेकंड वाला। देखो मैंने आपको बता ही रखा है कि मैराथन जो है आपका एग्ज़ाम टाइम तक चलेगा। एग्ज़ाम ज़्यादा दूर है नहीं भाई, अब जल्दी तैयारी शुरू कर दो। आप शुरू क्या शुरू कर ही दी होगी, बस लग जाओ तैयारी में अच्छे तरीके से। अभी भी टाइम है, वीडियोस देखो, मैथ का पूरा पार्ट कवर करो। मैंने ए टू जेड सारी चीज़ कवर करा रखी है, खासकर मैंने एडवांस पे ज़्यादा इसमें टाइम दिया है। ठीक है, सबसे ज़्यादा टाइम मैंने एडवांस में दिया है, सबसे ज़्यादा अच्छी एक्सप्लेनेशन मैंने एडवांस में दी है। ठीक है, कर सकते हो, अभी बहुत टाइम है, कोई दिक्कत नहीं है, कर सकते हो। अगर आज ही से लग जाओगे ना तो कर लोगे, बस मैराथन को मत छोड़ना, मैराथन करते रहना। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज सेकंड मैराथन की। कह रहा है दो बीस वस्तुओं को एक सौ साठ रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को बीस परसेंट की हानि होती है। बात समझ में आ गया? कहने का मतलब यह है कि अगर एक सौ साठ रुपये की बीस वस्तु थी तो डिवाइड बाय बीस करेंगे तो ये एक वस्तु आ गई, और यही कितने का है, अस्सी परसेंट के बराबर है, मतलब बीस परसेंट की हानि हो गई तो अस्सी परसेंट की चीज़ हो गई वो। तदनुसार बीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए, बीस परसेंट का लाभ का मतलब क्या है, एक सौ बीस परसेंट का बेचने के लिए उस व्यक्ति को दो सौ चालीस रुपये में कितनी वस्तु बेचनी पड़ेगी, एक्स वस्तु बेचनी करेगी, बेचनी मतलब बेचनी पड़ेगी। कोई बात नहीं, सॉल्व कर दो इसे, इसी चीज़ को सॉल्व कर दोगे आपका आंसर आ गया। देखो परसेंट से परसेंट कट गया, इसे काटोगे तो चालीस दूनी अस्सी, चालीस या एक सौ बीस, जीरो से जीरो कट गया, दो कटेगा और ये दो कटेगा, चार आ जाएगा, तो यहाँ चार आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब तीन ऊपर चले जाएगा तो चार इंटू तीन, नीचे कितना है दो सौ चालीस into x is equal to एक, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसे भेज दीजिए या फिर यहीं से काट दो, चार तिया बारह होता है, बारह कम बारह, बारह दूनी चौबीस, तो बीस हो जाएगा। तो एक्स वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरी, और हाँ एक्स ऊपर आएगा, सॉरी, तो एक्स यहाँ पर कर देना, कोई दिक्कत तो नहीं है, एक्स यहाँ पर कर देना क्योंकि नीचे थे ऊपर आएगा। ठीक है, तो इधर आ जाएगा, तो एक्स वैल्यू कितनी आ गई मेरी, बीस आ जाएगी। बात समझ में आ रही है, तो उसका हो जाएगा बीस। कहने का मतलब ये है कि अगर वो दो सौ चालीस के बीस आर्टिकल बेचेगा तो उसे कितने का लाभ होगा, उसे बीस परसेंट का लाभ हो जाएगा। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, ये मैंने आपको नोट्स में भी कराया था, प्रैक्टिस सेट में भी कराया था, और देखो आपके मैराथन में भी आ गया है, मतलब ये एग्जाम में भी आ गया है। बारह वस्तु की बिक्री मूल्य, मतलब बारह वस्तु का एसपी, मैंने बताया था एसपी को मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारी टेक्निक है इसकी कि भाई बारह वस्तु का एसपी करेंगे फिर ये करेंगे, मैंने इसमें एक्सप्लेन भी कर रखा है। तो बारह वस्तु का एसपी पंद्रह वस्तु के सीपी के बराबर है, तो सीपी से मल्टीप्लाई करें, सबसे अच्छी ट्रिक है ये, कोई दिक्कत तो नहीं। आपको पता है मैंने रेशियो में बताया था, ये सामने वाला इसका है और ये सामने वाला इसका। कहने का मतलब क्या है, सीपी कितना है मेरा बारह, एसपी कितना है मेरा पंद्रह, भाई बारह की चीज़ थी, पंद्रह में बेच दी, तो कितने का फ़ायदा हुआ, तीन का फ़ायदा हो गया कि नहीं हो गया, तीन का फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ, तीन का फ़ायदा हो गया। तीन का फ़ायदा किस पे हुआ भाई, सीपी पे होता है। सीपी कितना है, बारह इंटू हंड्रेड, कोई दिक्कत नहीं है, ये तो हमारा प्रॉफिट है, कोई दिक्कत नहीं, कर दो। तीन एक कम तीन, तीन चौके बारह, चार से कटा कितना गया ये पच्चीस, कितना आ गया पच्चीस, तो पच्चीस परसेंट का मेरा सीधा सीधा प्रॉफिट हो जाएगा। ऑप्शन तीन इसका करेक्ट आंसर है। बात समझ में आई कि नहीं आई? चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है दस हज़ार सीटों वाले एक स्टेडियम में सौ सीट छोड़कर, कहने का मतलब ये था कि दस हज़ार सीट है, इसमें से सिर्फ सौ सीट छोड़ दी, कितनी हो गई, सौ हटा दी, तो कितनी बची मेरी, नौ हज़ार नौ सौ बची होंगी ना ये सीटें। कह रहा है सौ सीट छोड़कर सभी सीटें बेच दी गई। अब ये जो बेची हैं ये वाली, ये कोई हिसाब से बेची होंगी, बराबर रेट से तो बेची नहीं होगी। तो क्या हिसाब है, उनमें से बीस परसेंट आधी कीमत पर, मतलब इसका बीस परसेंट कितना हो जाएगा, नाइन नाइन जीरो जीरो का बीस परसेंट, बीस डिवाइड बाई हंड्रेड, आधी कीमत, पहले देखते हैं ना कीमत क्या है, और शेष बीस रुपये में पूरी कीमत पर बेचा जाता है, मतलब बीस रुपये इसकी पूरी कीमत थी, तो कितने में बेचा गया, आधी कीमत पे बेचा गया है। शेष कितना बचा, नाइन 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 जीरो जीरो का कितना, अस्सी परसेंट, अस्सी को हम फोर बाई फाइव कह सकते हैं, इसे काटोगे तो कितना आएगा, वन बाई फाइव कह सकते हो, कोई दिक्कत तो नहीं है ये, और ये सौ नहीं है दस है, ठीक है। फोर बाई फाइव में कितने की कीमत पे, बीस की कीमत पे बेचा। तदनुसार टिकटों की बिक्री कुल कितने रुपए में मिले, तो मतलब कितने रुपए की टिकटें बिकी, तो इतने रुपए की टिकटें बिकी, ये बीस रुपये के हिसाब से और ये दस रुपये के हिसाब से। इस पूरी क्वेश्चन को सॉल्व करोगे, जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये पाँच है, ये दो आएगा, ठीक है। जब इसको करोगे तो कितना आएगा, one nine eight double zero आ जाएगा, ठीक है। ऐसे करके आप ये सॉल्यूशन करोगे, जब इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, one five eight four double zero आ जाएगा। जब आप चा-, सा-, चार सौ और आठ सौ को जोड़ोगे तो कितना आएगा, बारह सौ आएगा, और बारह सौ लास्ट में दो किस में दिख रहा है, सिर्फ इसमें दिख रहा है, तो ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर है। आप चाहो तो पूरी तरह ऐड कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा। बस मारिए, इसी क्वेश्चन को आपको ऐड कर देना है। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए, कह रहा है बारह परसेंट बोरिक अम्ल, मतलब बोरिक हमारा एसिड है, वाले सौ मिलीलीटर पानी के घोल में, मतलब पानी का जो हमारा पूरा घोल है, ठीक है, मिक्सचर है, घोल में कितना पानी और मिलाया जाए कि घोल ब-, बोरिक अम्ल पचास परसेंट हो जाए। देखो एक बात बताओ, यहाँ पर बोरिक से कोई मतलब नहीं है। एक बात बताओ, पहले वो कितना था, पहले अगर जैसे बाई चांस हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ थी, ठीक है, तो उसमें से एसिड जो था और वाटर मान लो, एसिड कितना था अस्सी परसेंट, तो वाटर कितना हो गया बीस परसेंट हो गया कि नहीं हो गया। तो ये पहले की कहानी थी। अब कहानी क्या कह रही है कि बीस परसेंट में कुछ एसिड मिलाया गया, मान लो एक्स एसिड मिलाया गया, तो परसेंट को तो हटा दो, ये हटा दो, ये ठीक है, ऐसे कर दो, ये ठीक है। बीस में कुछ वाटर एक्स मिलाया गया। अब पहले वाटर अपने आप में कितना था, हंड्रेड परसेंट था, कितना था, हंड्रेड था, तो हंड्रेड में भी एक्स मिलेगा।
कितना मिलेगा, एक्स मिलेगा। तो यही चीज़ कितनी थी पहले, कितनी हो गई थी हंड्रेड परसेंट, अब कितनी हो गई ये फिफ्टी परसेंट। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही भाई? पहले ये कितनी हंड्रेड थी, अब कितनी होगी फिफ्टी हो गई, क्योंकि हंड्रेड जो था हमारा हंड्रेड लीटर दे रखा ना यहाँ पर, हंड्रेड लीटर वाटर था, इसमें भी कुछ पानी ऐड किया गया और बीस परसेंट में भी कुछ पानी ऐड किया गया, तो इसका कितना हो गया पचास परसेंट बन गया। कोई दिक्कत तो नहीं है। तो सॉल्व कर दो, इसे यहाँ से काटेंगे कितना जाएगा वन बाई टू, इसे भेजेंगे कितना आएगा मेरा चालीस प्लस का two x is equal to hundred plus का एक्स, इसे भेजेंगे कितना आ जाएगा मेरा एक्स इज इक्वल टू साठ। तो कितने लीटर और पानी मिलाया गया है, साठ लीटर और पानी मिलाया गया। मिलीलीटर कह लो चाहे मिलीलीटर कह दो, एक ही बात है, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्योंकि वाटर अपॉन में वाटर की रेशियो है, वाटर अपॉन में वाटर की रेशियो है। वाटर पहले हमारा ओल्ड था, अब नीचे वाला क्या है न्यू है, तो बस उसी को हमारा जो है कितना देर का फिफ्टी परसेंट हो गया। तो फिफ्टी परसेंट में कह लो या one by two one by two कह लो या रेशियो वन वन कह लो, कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आ गया, क्योंकि वो इतना था पहले हंड्रेड परसेंट था, अब वो फिफ्टी परसेंट बन गया है रेशियो मतलब मिक्सचर के हिसाब से। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जो है, एक व्यक्ति धारा की दिशा, अच्छा मतलब ये बोट वाला क्वेश्चन आ गया। बताओ इसे कैसे कराऊँ, टेक्निक से कराऊँ या कैसे कराऊँ बताइए। आप कह कि जो नॉर्मल फॉर्मूला है एक उससे तरीके से हो जाएगा, एक टेक्निक है उससे हो जाएगा। चलो पहले नॉर्मल बता देता हूँ उसको, ठीक है। टेक्निक तो आप कर ही लोगे, टेक्निक आपने सीख ली होगी। कह रहे एक व्यक्ति धारा की दिशा में तैरते हुए पंद्रह किलोमीटर एक घंटे में तैर लेता है। देखो धारा की दिशा मतलब अपस्ट्रीम जा रहा है, कहाँ जा रहा है, सॉरी डाउन स्ट्रीम जा रहा है, धारा की दिशा मतलब डाउन स्ट्रीम जा रहा है। तो धारा की दिशा में क्या होता है, एक्स प्लस वाई आता है, दोनों की स्पीड जुड़ जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। डिस्टेंस अपॉन में time is equal to speed के बराबर होता है। डिस्टेंस कितना है पंद्रह किलोमीटर एक घंटे में जा रहा है, स्पीड क्या है मेरी एक्स प्लस वाई, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब कह रहा है यदि धारा की गति मतलब हमारी जो स्ट्रीम है वो कितनी है फाइव किलोमीटर पर आवर, तो ये तो बन गया पाँच, तो ये कितना बचेगा दस हो जाएगा, ये तो मिल गया मेरे दस, समझ में आ गया, माइनस कर देना, पंद्रह में से पाँच जाएंगे दस बचेगा। तो हमें बोट मिल गई दस की स्पीड और इसकी मिल गई पाँच की स्पीड धारा की। कह रहा तो व्यक्ति उतनी ही दूरी, दूरी कितनी है भाई मेरी पंद्रह किलोमीटर, उतनी ही दूरी धारा के विरुद्ध, विरुद्ध मतलब अपस्ट्रीम, कितना अपस्ट्रीम, अपस्ट्रीम में क्या होता है एक्स माइनस वाई होता है। कह रहे कितनी देर में करेगा, मतलब मुझे टाइम निकालना है, कोई दिक्कत नहीं है। तो पंद्रह अपॉइंट में एक्स माइनस वाई मतलब दस में से पाँच गए तो पाँच बचेंगे, कितना आ जाएगा तीन घंटे। तो अगर वह नीचे जा रहा है तो, तो उसे एक घंटा लग रहा है, लेकिन वहीं अगर ऊपर जा रहा है, यहाँ ऊपर की तरफ जा रहा है तो कितना लग रहा है उसे तीन घंटे लग रहे हैं। तो ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर है। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए, एक राशि पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज के दर पे चक्रवृद्धि ब्याज और सरल ब्याज पे दो वर्ष का अंतर ये दे रखा है, तदनुसार राशि कितनी है। कहने का मतलब ये है कि एक राशि है, प्रिंसिपल है, उसे दो साल तक, कितने दो ईयर्स तक, एक पे एस आई पे दिया गया है और सी आई पे दिया गया है। तो कह रहा है उनका अंतर कितना रुपये आए, डेढ़ रुपये आए, कितना रुपये आए, डेढ़ रुपये आए। तो कह रहा है प्रिंसिपल कितना था ये बताओ मुझे। बात समझ में आई? तो आप अगर पहले एस आई निकालोगे फिर उसके बाद सी आई निकालोगे बहुत लंबा बढ़ जाएगा। सबसे बेस्ट टेक्निक मैं आपको बताता हूँ। देखो पाँच परसेंट, परसेंट का मतलब कितना होता है वन बाई हंड्रेड, तो क्या मैं इसे फाइव बाई हंड्रेड कह सकता हूँ? काटेंगे तो कितना गया वन बाई ट्वेंटी। अब इसकी टेक्निक होती है कि यहाँ प्रिंसिपल रख दो, यहाँ अमाउंट रख दो। ये ट्वेंटी, भाई अगर बीस पर एक का ब्याज है तो एक साल कितना मिलेगा इक्कीस, अगले पे भी बीस पर एक का ब्याज तो कितना हो जाएगा इक्कीस। अब ये बीस इंटू बीस कितना हो गया चार सौ। ये मेरा प्रिंसिपल हो गया दो साल का, और ऐसे जितने साल बढ़ते जाएंगे उतना मल्टीप्लाई करते जाएंगे। समझ में आ गया? मतलब जितने साल बढ़ते जाएंगे उतने ही मल्टीप्लाई करते जाएंगे, ध्यान रखना इस चीज़ को, ठीक है। तो ये देखो अब ये कितना हो जाएगा फोर फोर वन। कहने का मतलब ये है कि चार सौ रुपये जमा अगर दो साल में होते हैं तो उसे कितने मिलते हैं चार सौ इकतालीस मिलते हैं। कितना मतलब तो उसका मतलब सी आई कितना मिल रहा होगा उसे फोर्टी वन रेशियो का मिल रहा होगा। कितना मिल रहा होगा फोर्टी वन रेशियो का मिल रहा होगा। और एस आई कितना होता है, ऐसा ही होता है नीचे वाले को दो बार मल्टीप्लाई कर दो, मतलब इसको इसको प्लस कर दो या फिर ये नीचे वाला यही जो है हमारा इसे दो बार मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ गया चालीस रेशियो। अब कह रहा है कि चालीस और इकतालीस के रेशियो का कितना डिफरेंस है वन रेशियो, कितना है वन रेशियो। तो यहाँ करवाता हूँ, तो उसी वन रेशियो का मतलब कितना है मेरा डेढ़ रुपये, कितना है डेढ़ रुपये। और मुझे कितना निकालना है चार सौ रेशियो, क्योंकि प्रिंसिपल मेरा कितना है चार सौ रेशियो, अमाउंट कितना है फोर फोर वन रेशियो, तो लेकिन उसमें प्रिंसिपल पूछा है तो चार सौ से चार सौ रेशियो निकालना है, तो चार सौ से मल्टीप्लाई कर दो। डेढ़ का मतलब कितना होता है three by two, three by two into चार सौ कर दो, काटा पीटी करोगे कट जाएगा कितना आ जाएगा मेरा दो सौ, दो सौ इंटू तीन कितना होता है मेरा छः सौ, कितना बन जाएगा छः सौ। तो उसे प्रिंसिपल कितने लगाए छः सौ रुपये से लगाए। बात समझ में आई। और एक बात और टेक्निक याद रखना कि अगर परसेंटेज बना रहे हो, जैसे बीस परसेंट, बीस परसेंट का मतलब क्या होता होता है वन बाय फाइव, पच्चीस परसेंट मतलब कितना होता है वन बाय फोर। अब जैसे बाई मान लो आपने चार परसेंट बनाया, चार परसेंट का मतलब कितना है वन बाई ट्वेंटी फाइव। तो जब भी ऊपर वन आएगा तो उसमें सी आई और एस आई का दो साल का डिफरेंस वन ही होगा। कितना होगा वन ही होगा। ये टेक्निक है, याद कर लेना। बात समझ में आ गई, ठीक है। वन का स्क्वायर होता तो वन ही होगा, तो कोई दिक्कत नहीं। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन, ये कुछ आपका क्वेश्चन दे रखा है अलजेब्रा जैसा, थोड़े ऑप्शन अगर साफ नहीं दिख रहे तो दिखाता हूँ। ये हमारा फाइव है, ये मेरा थ्री है, ठीक है, ये वन बाय फाइव है और ये मेरा वन बाय थ्री है। बात समझ में आ गई। कह रहा है अगर ये वैल्यू दे रखी है तो इसकी वैल्यू क्या होगी, इसको वैल्यू निकालनी है। देखो निकालते हैं। देखो अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करूँ ऊपर तो कितना बन जाएगा ये एक्स स्क्वायर प्लस का one is equal to five बन जाएगा, फाइव एक्स सॉरी, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब इसे यहाँ भेज दीजिए तो कितना हो गया मेरा एक्स स्क्वायर प्लस का वन माइनस का five x is equal to zero हो गया। अब यहाँ कितनी क्या है थ्री एक्स और यहाँ कितना है एक्स स्क्वायर, तो मुझे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इस केस में हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे पूरी इक्वेशन को, तो यहाँ भी थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा। जब जीरो थ्री से मल्टीप्लाई हो तो जीरो रहा, लेकिन इससे करा तो कितना आ गया थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री और माइनस का पंद्रह एक्स। बात समझ में आ गई। अब इस चीज़ को देखिए थोड़ा, इस चीज़ को थोड़ा सा देखना है। तो यहाँ क्या दे रखा है ये देखो कितना दे रखा है, यहाँ दे रखा है टू एक्स। क्या मैं इसे थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री माइनस का फाइव एक्स दे सक-, कह सकता हूँ? बिल्कुल सही, कह दूँ मैं इसे? बिल्कुल कह सकता हूँ। देखो तो इसकी वैल्यू देखो मैं दे रखी क्वेश्चन में, अगर मैं इसे यहाँ भेज दूँ तो कितना बनता है मेरा, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री कितने बराबर है, पंद्रह एक्स के बराबर है। बात समझ में आ रही है? तो इसके बदले में क्या रख दूंगा, पंद्रह एक्स रख सकता हूँ। तो इसके बदले मैंने क्या रख दिया, पंद्रह एक्स रख दिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब पंद्रह एक्स में से पाँच एक्स गए तो कितने बचे मेरे, टेन एक्स बचे, टेन एक्स बचेगा ना, तो टू एक्स ऊपर दे रखा है, एक्स एक्स कट गया, कितना आ गया, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, तो कितना आ जाएगा वन बाय फाइव। अब ठीक है, अब थोड़ा साफ है, किसी बच्चे ने बोलता थोड़ा साफ नहीं लिखते, अब ठीक है थोड़ा साफ है, तो उसका आ जाएगा ऑप्शन टू वन बाय फाइव। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। देखो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है, शेयर कर देना, और अगर सच में पसंद आ रही है तो भाई शुरुआत कर दो अब तैयारी की, ठीक है। अब आ गया है टाइम, अब नहीं रहा इतना टाइम कि आप सोच रहे हो कि अब तैयारी होगी, अब तैयारी होगी, भैया अब लग जाओ अच्छे तरीके से, ठीक है, और कर लोगे, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर सच में जज्बा आया ना तो निकाल लोगे पर। चलो करते हैं क्वेश्चन। कह रहा है एक्स की power four plus one upon x की power four is equal to one one nine दे रखा है। और मुझे x cube minus one upon x cube निकालना है। देखो एक्स क्यूब के लिए मुझे पहले हमें क्या चाहिए, x minus one upon x की वैल्यू चाहिए। कोई दिक्कत नहीं, निकालते हैं। पहले इससे नीचे पे आओ, तो मैंने बताया था कि x square plus one upon x square निकालना होता है, तो क्या तरीका है इसका भाई, अगर मैं छोटे पे जा रहा हूँ तो यहाँ प्लस है तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो 119 प्लस का 2 करेंगे और रूट कर देंगे। और देखो अगर माइनस भी करते हैं तो कितना आता है, 117। 117 किसी का रूट निकलता नहीं तो कोई वैल्यू बनेगी भी नहीं। कितना बनता है ये मेरा रूट 121, जिसका मतलब कितना हो जाएगा 11। तो इस पूरे की वैल्यू क्या आ गई, 11। अब दोबारा इसका करते हैं नीचे, अब मुझे क्या करना है, माइनस में करना है, तो x minus one upon x करूँगा। अब यहाँ माइनस है तो यहाँ भी क्या होगा, माइनस होगा, जैसे प्लस होता है ना यहाँ पे, तो अब क्या होगा माइनस, तो माइनस का 2 करके रूट कर देंगे, तो कितना आ गया रूट नाइन, रूट नाइन की वैल्यू कितनी आ गई मेरी 3, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब मेरे से क्या उसने पूछा है, अब उसने मेरे से पूछा है कि x माइनस वन, वो क्या पूछा है उसने, x cube minus one upon x cube की वैल्यू निकालनी है, तो क्यूब कर दो, तो x cube minus one upon x cube की अगर वैल्यू निकालेंगे तो क्या बनेगा, इसका क्यूब माइनस का थ्री है, और ए क्या है मेरा थ्री दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। 2 का क्यूब कितना हो गया ट्वेंटी सेवन, लिख देता हूँ यहाँ पर, ओहो लिखा नहीं आ रहा, लिख देता हूँ यहाँ पर ट्वेंटी सेवन, दो का क्यूब कितना, तीन का क्यूब कितना हो गया ट्वेंटी सेवन, और तीन का स्क्वायर कितना हो गया तीन तीन नौ, तो सत्ताईस में नौ के कितना बचा मेरा अट्ठारह, तो उसका हो जाएगा ऑप्शन टू अट्ठारह। बात समझ में आएगी नहीं आई? और आप चाहो तो इसे वैसे भी कर सकते हो कि अगर ये दे रखा है तो प्लस का टू कर देना, प्लस का टू कर देना, तो ये तो मेरा बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, मतलब एक्स, सॉरी साफ लिख देता हूँ एक बार, देख लो हल्का सा देख लो, ये मेरा क्या बन जाएगा x square plus one upon x square का होल स्क्वायर, और ये मेरा कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी वन आ जाएगा। फिर जब स्क्वायर हटाऊंगा तो ये रूट बन जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो ये बात घुमा फिरा के ये चीज़ इसमें ही कन्वर्ट हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? चलो करते हैं अगला क्वेश्चन।
देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है साइन 240 का मान क्या होगा। देखो साइन 30, 45, 60, यहाँ तक कि 15 तक भी निकाल सकते हो, लेकिन जब 90 से पार जाती है तो कैसे निकलेगा। तो उसके पहले मैं आपको एक टेक्निक बता देता हूँ, पहले देख लो ठीक से। <clears throat> थोड़ा गला बैठा हुआ है। ये आपका क्वाड्रेंट होता है, ये आपका होता है 90 डिग्री, ये आता है 180 डिग्री, ये होता है 270 और ये होता है 360 डिग्री। यहाँ तक तो हमारी डिग्रीज होती है। अब इसका मतलब होता है ए एस टी सी, ध्यान रखना। इसका मतलब ऑल पॉजिटिव, इसमें क्या है साइन और कॉसेक पॉजिटिव, इसमें क्या है टेन और कॉट पॉजिटिव, और इसमें क्या है कॉसेक, सॉरी इसमें क्या है कॉस और सेक पॉजिटिव, बाकी सब क्या होंगे नेगेटिव होंगे। अब देखो इसे अगर ठीक से देखा जाए इस क्वेश्चन को, तो इसमें देखिए 240, 240 का मतलब क्या है मेरा साइन, ठीक से देखना 90 इंटू टू प्लस का 60 डिग्री है। क्यों? क्योंकि 90 दूनी कितना होता है मेरा 180, और 180 में अगर 60 जोड़ता हूँ तो कितना आएगा मेरा 240। बात समझ में आ रही है? अब ठीक से देखना जो मैं करा रहा हूँ, आगे आने वाले क्वेश्चन में ध्यान आएगा। देखो ये आपका क्या है सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड के बाद हम कौन से क्वाड्रेंट में आ गए, थर्ड में आ गए। अब ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड। अब थर्ड में चेक करेंगे, थर्ड में टेन पॉजिटिव होता है और कॉट पॉजिटिव होता है, साइन होता है कि नहीं? नहीं, साइन पॉजिटिव नहीं होता, तो यहाँ क्या बन जाएगा माइनस। पहला स्टेप तो आपको ये चेक करना है। अब दूसरा क्या है कन्वर्जन। कन्वर्जन अगर यहाँ पर पॉजिटिव है, मतलब हमारा पॉजिटिव कह रहा हूँ, अगर यहाँ पर इवन संख्या है, ध्यान रखना इवन नंबर है, विषम संख्या है, तो साइन चेंज नहीं होगा। एस आई जी एन बोल रहा हूँ, मतलब जो है सिंबल वाला, साइन वाला। <clears throat> देखिए अगर यहाँ पर इवन है तो साइन का साइन रहेगा। अगर ये ऐसे होता 90 इंटू थ्री समथिंग होता और जो भी प्लस का 60 होता, तो यहाँ क्या है ऑड है, तो साइन किस में कन्वर्ट हो जाता है, यहाँ पर माइनस कॉस में हो जाता। क्या होता है कॉस में कन्वर्ट हो जाता है। इस बात को ध्यान रखना, ये सभी के साथ है कि अगर टेन है कॉट हो जाता तो कॉट है टेन हो जाता, कॉस है क्या सेक हो जाता, सॉरी कॉस है सेक हो जाता, सेक है कॉस हो जाता, सभी के अंदर चेंज आ जाता है। ये बात समझ में आ रही है? तो बस यही इसका फॉर्मूला है। तो माइनस का माइनस हो जाएगा, साइन चेंज नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर क्या है ई वन है, तो ये कितना हो जाएगा साइन सिक्सटी। साइन सिक्सटी वाली क्या दे रखी है रूट थ्री बाई टू, और माइनस आगे लगा रखा है तो इसका हो जाएगा माइनस का root three by two, option two उसका करेक्ट आंसर है। बात समझ में आई? अभी तक आप फॉर्मूले रट्टे मारते होंगे, जो बड़ी सी एक वो आता होगा पेज है ना, एक पेज आता होगा, इसमें कम से कम बीस पच्चीस पता नहीं पचास फॉर्मूले होते होंगे, रट्टे मारते होंगे। रट्टे मारने की जरूरत क्या है, ये हल्की सी टेक्निक है, इसे याद कर लो, बस सारे क्वेश्चन करके देखना, आपका आंसर आ जाएगा। फॉर्मूला एक बार रख देना, उसे आंसर निकाल के रख देना, फिर मेरी टेक्निक लगा देना, देखना दोनों का आंसर मैच कर जाएगा। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन कह रहा है एक्स प्लस वाई माइनस का जेड का स्क्वायर, वाई प्लस जेड माइनस का x square, sorry x square plus का Z plus x minus का वाई का whole square is equal to zero, मतलब सबके होल स्क्वायर है। तो मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है, x plus y plus z का मान क्या होगा। देखो ऐसे केस में ज़्यादातर जो मान होता है वो होता है जीरो, तो चार इसका करेक्ट आंसर है। लेकिन भाई हम कैसे कहते करेक्ट है, मैं नहीं मान रहा करेक्ट है। तो भाई ये मानना मानना कैसे निकलेगा, सॉल्यूशन करके। देखो अब मुझे पता है कि अगर इन तीनों की वैल्यू का प्लस जीरो है तो इसका भी जीरो, ये भी जीरो और ये भी जीरो, बात समझ में आ गई। और अगर ये तीनों जीरो हैं, देखो लिख देता हूँ एक, अगर x plus y minus z अगर मेरा जीरो है तो इसे यहाँ भेज दो, तो x प्लस वाई किसके बराबर है, z के बराबर हो जाएगा। पहले क्वेश्चन मान लूँ। इसी प्रकार से ये करेंगे, y प्लस जेड किसके बराबर है, x के बराबर हो जाएगा, दूसरे क्वेश्चन मान लो। इसी प्रकार से नीचे वाला करेंगे, ये वाला, ये देखो z प्लस एक्स किसके बराबर हो जाएगा, माइनस वाई के बराबर, वो y के बराबर हो जाएगा। तीसरे क्वेश्चन आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। अब इन तीनों को कर दो ऐड, इन तीनों को कर दिया जाए ऐड। जब हम तीनों को ऐड करते हैं तो मुझे क्या मिलेगा, two x plus y plus z, और यहाँ क्या मिल रहा है, x plus y plus z. कोई दिक्कत तो नहीं है। अब समझदार इसे काट मत देना दे करके कि भाई डिवाइड करके काट दिया is equal to one, नहीं, इसे यहाँ भेज दो। जब इसे यहाँ भेजोगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा मेरा, टू का two x plus y plus z minus का x plus y plus z is equal to zero हो जाएगा। और जब आप x plus y plus z common लोगे तो क्या आएगा मेरा, two minus one is equal to zero. अब दो में से एक गया तो एक ही बचेगा, तो इसका मतलब ये ऑटोमेटिकली ज़ीरो हो गया, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन फोर ज़ीरो आंसर। बात समझ में आ गई। भाई दो में से अगर एक माइनस करोगे तो यहाँ क्या बन जाएगा, एक बन जाएगा ना, और जब एक का मल्टीप्लाई इससे होगा तो कोई मतलब ही नहीं बनता, तो x plus y plus z का मतलब क्या हो जाएगा, इनडायरेक्टली ज़ीरो। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए अगला कह रहा है एक्स का मान ज्ञात कीजिए यदि दोनों बिंदुओं का आ, दोनों बिंदु eight minus eight sorry minus eight और ग्यारह तथा दो और एक्स को जोड़ने पर प्राप्त रेखा का ढाल। देखो रेखा का ढाल का मतलब है स्लोप। क्या है, स्लोप ऑफ अ लाइन। क्या है, स्लोप ऑफ अ लाइन, ये दे रखा है। तो स्लोप ऑफ अ लाइन कितना दे रखा है, माइनस का फोर बाई थ्री पहले ही दे रखा है, कोई दिक्कत तो नहीं है ये। अब एक बात आई, स्लोप का जो फॉर्मूला होता है कितना होता है मेरा, वाई टू माइनस का वाई वन अपॉन में एक्स टू माइनस का एक्स वन, ये होता है हमारा फॉर्मूला, कोई दिक्कत नहीं है, वैल्यू पुट कर लो। देखो ये मेरा एक्स वन मान लो, एक्स टू मान लो, कुछ ही मान लो, कोई दिक्कत नहीं है। इसे मेरा एक्स टू या एक्स वन मान लो, चलो कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है ये। इसे आप एक्स टू मान लो, इसे एक्स वन मान लो, कोई दिक्कत नहीं है। इसे आप एक्स टू मान लेना, इसे आप वाई वन मानना, इसे आप वाई टू मानना, वाई वन वाई टू लो, ऐसे कर लो, कोई दिक्कत तो नहीं है। एक्स टू वाई टू और एक्स वन वाई वन ऐसे मान लो, ठीक है, मान सकते हैं। रख दो वैल्यू भाई, एक्स टू कितना है भाई मेरा, पहले यहाँ रख दो। वाई टू कितना है भाई मेरा, वाई टू मेरा कितना है ग्यारह माइनस का एक्स अपॉन में कितना दे रखा है, एक्स टू कितना है मेरा माइनस का एट और माइनस का दो इज इक्वल टू माइनस का फोर बाई थ्री। सॉल्व करोगे यहाँ पर कितना आ जाएगा, माइनस का four by three is equal to ग्यारह माइनस का एक्स अपॉन में कितना होगा, माइनस का टेन आ जाएगा। इसको भेजेंगे चालीस अपॉन में तीन इज इक्वल टू ग्यारह माइनस का एक्स, इसे भेजेंगे चालीस is equal to thirty three minus का थ्री एक्स, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसे यहाँ भेज दिया जाएगा तो three x is equal to कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। तो एक्स वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवन बाई थ्री। बात समझ में आ रही है? तो एक्स की वैल्यू क्या है, seven by three. Option two इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, एक मिनट, माइनस आएगा, सॉरी इसमें थोड़ी सी गलती हो गई, यहाँ माइनस आएगा। ठीक है, यहाँ पर जो ये माइनस था ना, जब मैंने इसे भेजा था तो इसे भेजा था, यहाँ माइनस सेवन हो गया था, तो ये कितना होगा, माइनस का सेवन बाई थ्री। तो ये वाला नहीं होगा, ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर है। मैंने इस चीज़ को देखा नहीं कि ऑप्शन वन दे रखा है, ठीक है, तो इसे ठीक कर लेना, कोई नहीं, छोटी मोटी वो चीज़ चेक कर लिया करो। ठीक है, जब मैंने देखा ना माइनस सेवन यहाँ पर दे, दे रखा है, तब मुझे देखा कि मुझे लगा कि नहीं भाई कुछ हो सकता है। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन, क्योंकि स्लोप में माइनस पॉजिटिव मतलब नेगेटिव पॉजिटिव दोनों आ सकते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहे हैं यदि कॉस 45 डिग्री माइनस का सेक सिक्सटी डिग्री की वैल्यू अगर एक्स है तो एक्स का मान क्या होगा। भाई ये आप पे छोड़ता हूँ मैं क्वेश्चन, ठीक है, तो बहुत ही आसान है, कर लो। कॉस 45 की वैल्यू क्या हो गई, वन बाई रूट टू, और सेक सिक्सटी की क्या हो गई, टू हो जाएगी, क्योंकि वन बाई टू होती है तो ये टू हो जाएगी। वन माइनस का two root two divide by root two, ऐसा कुछ दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, ऑप्शन थ्री में ये चीज़ दिख रही है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन थ्री एकदम करेक्ट आंसर। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए करते हैं इस वीडियो का सेकंड लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है कि अगर साइन स्क्वायर, देखो ठीक से देखना, कह रहा है साइन स्क्वायर पाँच डिग्री, फिर ऐसी साइन स्क्वायर कितना दस डिग्री, करते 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 साइन स्क्वायर एट्टी फाइव डिग्री भी आ गया, और plus sine square ninety degree है, तो उनका मान क्या है। देखो इस क्वेश्चन को थोड़ा ठीक से देखना, देखिए रेड ले लेता हूँ। देखिए अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसका कोई कॉम्बिनेशन नहीं बैठता, तो साइन नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है वन, तो वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा वन, इसको तो वन रख दो। बीच में अगर देखा जाए तो एक मिलता है, अगर पाँच पाँच का डिफरेंस है तो बीच में मिलता है मेरे को साइन फोर्टी फाइव डिग्री, जैसे कॉम्बिनेशन जो है कॉस फोर्टी फाइव से मिल रहा है, एक और फोर्टी फाइव तो है नहीं, क्योंकि भैया साइन स्क्वायर थीटा जो होता है हमारा plus cos square theta is equal to one होता है, तो sine forty five, sine forty five की वैल्यू क्या होती है वन बाई रूट टू होती है, उसका स्क्वायर कर देना कितना आ जाएगा वन बाई टू। तो ये दो वैल्यू तो मुझे मिल गई, ठीक है, इसको अलग रख दो, छोड़ दो। अब ये देखो अगर मैं पाँच पाँच के जोड़ लगाऊँ, दस फिर पंद्रह फिर बीस फिर पच्चीस तीस, ऐसे कर करके एट्टी फाइव तक, देखो नाइन्टी हट गया, अगर इस 45 को भी हटा दें मान लो, तो ये 85 हट के 80 मान लूँ मैं इसे, एक एग्जाम्पल मान रहा हूँ कि 80 तक होंगे कुछ जोड़े, और एक, एक से लेकर 10 तक में कितने मिल रहे हैं, दो जोड़े, क्योंकि 5 मिल रहा है, फिर 10 मिल रहा है, फिर 20 मिल रहा है, फिर 30 मिल रहा है, ऐसे कर करके जोड़े मिल रहे हैं। टोटल कितने लोग मिल रहे हैं मेरे, 16 टर्म्स मिल रही है। अगर एक में दो हैं तो 80 में कितने हो गए, कितने मिल रहे होंगे, 16 मिल रहे होंगे, मतलब कितने, दो जोड़े मिल रहे होंगे। तो एक बात है, ये साइन स्क्वायर अगर मैं 5 डिग्री का हूँ और अगले पे क्या है, साइन 85 डिग्री दे रखा है, साइन स्क्वायर 85 डिग्री, तो क्या मैं इसे कॉस 5 डिग्री कह सकता हूँ? और साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या होती है, 1 होती है कि नहीं होती? तो ऐसे कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे, 8 कॉम्बिनेशन बनेंगे। कितने बनेंगे, 8। तो कितनी वैल्यू हो जाएगी उनकी, 8। बात समझ में आई कि नहीं आई? करके देखना, इसका 85 से, फिर 10 का करके देखना हमारा साइन 80 से, फिर जो है 15 करना 75 से, सबके कॉम्बिनेशन मिल जाएंगे। एक साइन 45 का नहीं मिलेगा और 90 का नहीं मिलेगा, इसलिए मैंने उनकी पहली वैल्यू अलग रख ली है। तो 8 प्लस एक प्लस वन बाई टू कितना हो जाएगा मेरा, नाइन वन बाई टू, कितना हो जाएगा, नाइन वन बाई टू। तो ऑप्शन 4 इसका करेक्ट आंसर है। चलिए करते हैं इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। अब देखिए, अब वीडियो का एकदम लास्ट क्वेश्चन आ गया। कह रहा है सेक ए प्लस का टेन ए अगर एक्स है तो एक्स का मान क्या है, मतलब वही टेंथ वाला क्वेश्चन है, इस वाले की वैल्यू निकालनी है। निकाल लीजिए, कैसे निकालना है देखिए, आपको पता है सेक का मतलब क्या होता है मेरा, 1 अपॉन में कॉस, ठीक है। मैं ए वे कुछ नहीं लिख रहा, कोई दिक्कत नहीं है। साइन को मैं टेन को लिख रहा हूँ साइन अपॉन में कॉस, अगर ये सॉल्व करता हूँ तो कितना मिलता है मेरे को, 1 अपॉन में साइन अपॉन में कॉस, कोई दिक्कत तो नहीं है। अगर मैं कॉस ऊपर और कॉस नीचे मल्टीप्लाई करता हूँ, रैशनलाइजेशन कर रहा हूँ, तो ये क्या बनेगा मेरा, 1 प्लस का साइन मल्टीप्लाई बाय कॉस, कोई दिक्कत तो नहीं है। नीचे मिल जाएगा मुझे कॉस स्क्वायर, जो भी कॉस स्क्वायर थीटा या ए मान लो, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें लिख रहा हूँ। अब कॉस स्क्वायर का मतलब क्या होता है, 1 माइनस साइन स्क्वायर होता है, तो इसी को क्या लिखूंगा मैं, 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा होता है, ए मान लो, कोई दिक्कत तो नहीं है। और 1 का स्क्वायर क्या होता है, 1 ही होता है, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्योंकि 1 का स्क्वायर को 1 कर सकते हैं। अब ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया, तो ए का square, sorry A minus B का होल स्क्वायर कह रहा हूँ, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर हो गया। तो फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो लगा दो। ऊपर वाले में कोई फर्क नहीं, ऊपर वाला तो वैसे ही चल रहा है। देखो 1 प्लस साइन ए अपॉन में कॉस ए चल रहा है, देखो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ प्लस है और नीचे क्या दे रखा है, यहाँ पर ये इसमें कन्वर्ट हो गया था, तो 1 माइनस का साइन ए और ये क्या बन जाएगा, 1 प्लस का साइन ए, बस समझ मारी, ये आपका बन जाएगा। तो अगर देखा जाए तो ये कट जाएगा, तो क्या बचा मेरा, कॉस ए अपॉन में 1 माइनस साइन ए, यही बचा ना, कॉस ए अपॉन में 1 माइनस साइन ए, यही वैल्यू बची, कहीं कहीं दिख रही है, हाँ, तो ऑप्शन 4 में दिख रही है, तो ऑप्शन 4 इसका करेक्ट आंसर है। तो I hope आपको ये मैराथन पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर दिया करो। नीचे लिंक दे रखा है टेलीग्राम का, तो उसे ज्वाइन कर लेना, सारी नोटिफिकेशन जो भी अपडेट है आपको वहाँ से मिल जाएगी, ठीक है। Till then bye bye, take care.